Love Infinite channel में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। यहाँ पर ये कार्ड्स के सेट्स दिख रहे हैं, ये मैंने अभी शफल करके रखे हैं ढेर सारे आपके लिए। आ, ये जानने के लिए कि आपका ANCESTORS क्या कहते हैं आपसे, क्योंकि अभी जस्ट full moon गया है और full moon जाते ही नेक्स्ट नेक्स्ट डे से आपके पे आप आपके ANCESTORS या आपके पूर्वज आपसे क्या कहना चाहते हैं, तो इन दोनों सेट में से किसी एक को आपको चुनना होगा। या आप पितृपक्ष में आपके जो ANCESTORS हैं, जो पूर्वज हैं, वो आपसे कुछ कहना चाहते हैं। हो सकता है आपको ड्रीम्स आते हों, उनके ड्रीम्स आते हों, या कुछ इस तरह के कोई ऐसे सीन दिखते हों स्पेस से रिलेटेड, सूरज चाँद सितारे बादल, आ, कोई आत्माएँ, ऐसा दिखता हो। तो ये बात है कि आज की रीडिंग उनके ऊपर ही बेस्ड है। तो आपको चुनने के लिए मैं यहाँ पर स्टोन्स रख देती हूँ, black stone and white stone, beautiful white stone and black stone. इन दोनों में से किसी एक को गहरी सांस लेकर चुन लीजिए। यहाँ मैंने ऑलरेडी शफल करके रख दिए हैं और कोई कार्ड्स नहीं छूटे हैं, ठीक है। अब इन दोनों में से आप एक को चुने और देख लेते हैं कि आज की रीडिंग आपके ANCESTORS आपके लिए क्या कहना चाहते हैं, क्या निकल कर आती है। Okay, hello and welcome again. आपने ये ब्लैक स्टोन चुना है, इसे हम यहाँ रख देते हैं और ये ऑलरेडी शफल्ड कार्ड है, इनको लास्ट में लूँगी, ये स्मॉल है ना, तो यहाँ से देख लेते हैं वो क्या कहना चाह रहे हैं, क्या क्या है, आ, सब कुछ आ जाएगा। हम्म। आपके ANCESTORS, आपके पूर्वज, जस्ट अभी पूर्णिमा गई है या full moon गया है और नेक्स्ट डे आप देख रहे हैं। हो सकता है अदर कंट्री में आपका full moon चल रहा हो, दूसरी कंट्री से आप देख रहे हो, मैं भारत से बोल रही हूँ। तो यहाँ पर आपके ANCESTORS ये कह रहे हैं कि बच्चे, हम तुम्हें देख रहे हैं, तुम्हारी इतनी कड़ी मेहनत को हम देख पा रहे हैं। तुम घर में छोटे हो चाहे बीच वाले हो, तुमने बहुत मेहनत करी है, क्योंकि तुम्हारे बड़ों ने तुम्हारा साथ नहीं दिया है। तुम अपने आप से स्टैंड हुए हो, तुम्हें अपना होश नहीं कि मैं कौन हूँ, क्या हूँ, मुझे कैसे पहनना है, कैसा दिख रहा हूँ या दिख रही हूँ, लेकिन तुम सबके लिए काम अच्छा कर रहे हो या रही हो, जो भी है, जो भी मेल फीमेल बॉडी जो भी है, लेकिन आपके ANCESTORS आपसे यही कह रहे हैं, जो भी आप लोग देख रहे हैं, male female twin flame soulmates, whatever your labels, जो भी आप लेबल्स अपने आप को देना चाहें, तो आपके ANCESTORS आपको ये कह रहे हैं, ठीक है। और Mother Gaia, Gaia means earth, ठीक है, अर्थ मतलब पृथ्वी, पृथ्वी से कनेक्टेड आप हैं। Be mindful of the planet, come back to earth and stay grounded. यहाँ पर आपके पूर्वज आपसे ये कह रहे हैं कि जितना हो सके ग्राउंडेड रहें। और ये पितृपक्ष जो चल रहा है, जिसे हिंदू धर्म में पितृपक्ष कहते हैं और फॉरेन में आप एंसेस्ट्रल पीरियड कह सकते हैं, या पता नहीं वहाँ पर मानते भी हैं कि नहीं, आ, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत तो मानते ही हैं सब जगह, क्योंकि एंसेस्टर्स या नेक्स्ट बर्थ को हर धर्म में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अलग-अलग तरीके से माना जाता है। ये बिलीव किया जाता है कि हमारा जन्म बार-बार होता है। ये बिलीव किया जाता है कि मरने के बाद इंसान अगर अच्छा था, अच्छी दुआएँ देकर गया, ब्लेसिंग्स देके गया, अच्छी मृत्यु प्राप्त करके गया और आपको पहले भी प्यार करता था, तो वो ऊपर जाके भी आपको as a spirit guide help करेंगे, हेल्प करते हैं। ये ऐसा माना जाता है और ऐसा ही होता है। और जो, अ, अच्छे नहीं थे, जिन्होंने मतलब इतना इतना हेल्प कर दी थी, जीते जी लाइफ आपकी हेल्प कर दी थी अपने परिवार की, तो वो दूसरी तरीके से आपको नुकसान पहुंचाने का आ, मौका नहीं छोड़ते हैं और वो इस पितृपक्ष में भी देखने को मिलता है। तो पितृपक्ष में <clears throat> ऐसों के लिए भी आप, ऐसी आत्माओं के लिए भी आपको खाना पानी रखना तो चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा उनका आह्वान नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो आकर, ऐसा माना जाता है महाभारत और शिव पुराण और पवित्र ग्रंथों में ये लिखा गया है कि जो जो आत्माएँ, जो जो ऐसी आत्माएँ जो पूरे परिवार को नर्क की ज़िंदगी दिखा दे, जो अपने जीते जी किसी को खुश ना रहने दे, ऐसी आत्माएँ मरने के बाद भी आपको उनको पुकारना नहीं चाहिए, आह्वान नहीं करना चाहिए कि आओ हमारे घर आओ, खाओ पियो। तो उससे क्या होता है कि आपका नुकसान होता है। ठीक है, जैसा ग्रंथों में कहा गया है वैसा मैं बता रही हूँ, इसको पर्सनली मत लीजिएगा। जो यहाँ पर दिखाई दे रहा है वहाँ पर ये बता रहे हैं, इसको आप एज ए रीडिंग ले सकते हैं, लेकिन डीप पर्सनली मत लीजिए कोई भी रीडिंग, क्योंकि हर रीडिंग हर किसी को रेजोनेट नहीं करती है। ठीक है, पर्सनल रीडिंग के लिए आप आ सकते हैं, पर्सनल एंसेस्ट्रल रीडिंग भी करवा सकते हैं और तो उसमें आप जान सकते हैं कि आपके पूर्वज आपसे क्या कहना चाह रहे हैं। बिल्कुल सही एक्यूरेट आता है। तो अब देखिए, हो सकता है ये आपको रेजोनेट करे कि, क्योंकि कई बार हो सकता है कि आप घर के सबसे छोटे हो, लेकिन यहाँ मैं कह रही हूँ कि आप या तो छोटे हैं या बीच वाले हैं और आपके बड़ों ने आपकी हेल्प नहीं की है, आपके ANCESTORS कह रहे हैं फिर भी तुम लगे हुए हो, तुम्हें अपना होश नहीं, अपने शरीर का होश नहीं, बीमारी में भी तुम लगातार सबके लिए, पूरे परिवार के लिए काम करते हो, तो भगवान से जुड़े रहो, हम तुम्हारे साथ हैं। वो यही कह रहे हैं कि तुम्हारा एक अवेकनिंग प्रोसेस चल रहा है। आपके ANCESTORS ये कह रहे हैं कि कि आपको एज अ बच्चा समझ कर वो ये कह रहे हैं कि बच्चे हम तुम्हारे साथ हैं, तुम घबराओ मत, तुम धरती से जुड़े रहो, तुम्हारे अंदर खुद धरती माता है, तुम आर, तुम्हारे अंदर खुद ईश्वर है। तो जो भी अच्छे आपके ANCESTORS हैं वो आपको यही कह रहे हैं कि आपको प्यार से प्रोटेक्ट किया जा रहा है। आप जितना ज़्यादा ग्रेटिट्यूड में रहेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि वही ग्रेटिट्यूड आपको वापस मिलता है। जैसा आप देते हैं वैसा ही मिलता है। कर्म का सिद्धांत है, law of cause and effect का लॉ चलता है इसमें, तो ये हर जगह चलता है। जैसा करेंगे वैसा करेंगे पाएंगे, जैसा बोएंगे बीज वैसा ही पेड़ पाएंगे। वो वाली सारी चीज़ें हैं कि जो करेंगे वही तो पाएंगे ना, तो ये वाली चीज़ें हैं। आपके ANCESTORS कह रहे हैं कि आपकी लाइफ में आ, आगे बहुत कुछ अच्छा होने वाला है। They are all just learning how to show it has a question. यहाँ पर ये आ रहा है you needn't worry. यहाँ पर कार्ड्स, ये मेन कार्ड ये आ रहा है कि आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, चाहे आप अपना घर बनाना चाह रहे हैं, हम्म, क्योंकि आपके पास जिम्मेदारियां बहुत हैं, आप अपने बच्चों के लिए घर बनाना चाह रहे हैं और चाह रहे हैं कि बहुत साल हो गए ऐसे दुख में तड़पते हुए, अब कुछ करना है, और ऐसा लगता है कि आपने बहुत सारे आंसू बहाए हैं। I go where you go. Oh, हो सकता है आपको अपना प्यार या अपना क्रश वो भी नहीं मिला हो, बहुत आंसू आपने बहाए हैं। तो यहाँ पर यूनिवर्स या फिर आपके ANCESTORS ये कह रहे हैं कि जहाँ तुम जाते हो वहाँ मैं आता हूँ, जो तुम्हारे लिए नहीं है वो तुम्हें नहीं मिलेगा, इसलिए आंसू ना बहाएं। आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, आंसू बिल्कुल भी ना बहाएं, वही मिलेगा जो आप डिज़र्व करते हैं। तो ये कार्ड आया है scales of balance. Scales of balance तुला या तराजू इस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है। हो सकता है आप लिब्रा राशि के हों, या हो सकता है जिन्हें आप बहुत प्यार करते थे वो अब ANCESTORS पूर्वज बन चुके हैं, वो तुला राशि के हों। वो यही कहना चाह रहे हैं कि आप अपनी लाइफ में बैलेंस बनाइए। देखिए बैलेंस बनाना इमोशंस का और थ्री डी वर्ल्ड का दोनों का ज़रूरी है। आप इमोशनल हैं, एम्पैथ हैं, ठीक है, आप सबके लिए करते हैं, लेकिन ANCESTORS भी यही कह रहे हैं कि अपनी सोल को, अपनी सोल को इन्हेंस करें, बराबर लेवल पर लाएं। फेमिनाइन एंड मस्कुलाइन दोनों ही एनर्जी को बराबर करना ज़रूरी है, नहीं तो अगर हम, हम सिर्फ देते ही रहने की एनर्जी में होते हैं ना, तो हम हमेशा लूटते रहते हैं और हमेशा रोते रहते हैं। तो यहाँ ANCESTORS यही कह रहे हैं कि ancient tantra of the soul, ancient तंत्र भी यही कहता था मिस्र का, यानी कि आम, इजिप्ट का तंत्र यही कहता है कि हमें हमेशा बैलेंस में रहना चाहिए। उन्हें भी तो डिवाइनली गाइडेड थे वो, इस वजह से उन्होंने इतने सारे पिरामिड्स वगैरह बनाए। तो किस तरह से बनाए? इसी तरीके से बनाए। <clears throat> Talismans of potency, charging sacred objects of power. आपके अंदर एक ज़बरदस्त पवित्र पावर है जो कि आप देख सुन सकते हैं कि आगे नेक्स्ट क्या होने वाला है, ऐसा मुझे दिखाई दे रहा है। आपके ANCESTORS आपको कह रहे हैं कि हम तुम्हें वो उस तरह की गॉड लाइक क्वालिटीज़ देते हैं कि जो आपको एक तरह से ईश्वरीय शक्ति ही बना देता है, ब्लेसिंग्स देता है और आपके रेस्टलेस माइंड को और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाता जाता है। सॉरी, रेस्टलेस माइंड को और भी ज़्यादा रेस्ट में लाता जाता है। खूबसूरत इन द सेंस कि आ, उसको चेंज करता जाता है, ट्रांसफॉर्म करता जाता है आपकी मतलब आप बेचैन हैं ना, तो बेचैनी से शांत जीवन आपको दिलाएंगे। तो यहाँ पर ब्लेसिंग भी आ रही है, blessing on the children and blessing for healing of injury और इलनेस। यहाँ मैं कह रही थी ना कि यहाँ आप बहुत सारे लोगों के साथ डील करते हैं, घर में इतने लोग हैं, घर में इतना ज़्यादा काम है। मेरे कहने का मतलब है रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत है, कमाने की भी और घर को संभालने की भी, साथ में बच्चे भी हैं, ये मैंने पहले भी आपको कहा था। तो यानी कि ब्लेसिंग ऑन द चिल्ड्रन भी आ रहा है कि आपकी लाइफ में हमेशा बच्चों की लाइफ आगे बहुत अच्छी बनी रहेगी और आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। जो आप सोच रहे हैं ना कि मुझे घर भी बनाना है, वो भी बनाना है, सब होगा, सब होगा। यहाँ पर ANCESTORS कह रहे हैं सब कुछ होगा, बस आपको हाँ किंग ऑफ पेंटिकल्स जो ओ एक ख़राब रिश्ते में अगर आप हैं तो वहाँ से बाहर निकलना होगा। अगर आप मैरिड हैं और आपका spouse, वो लेडी भी हो सकती हैं जो कि बहुत ही बुरा बर्ताव करती हो, नार्सिसिस्ट या Karmic टाइप का, लेडीज़ भी ऐसी हो जाती है, कोई ना कोई अपवाद तो हर जगह होता ही है कि मैं काम नहीं करूँगी, खाना नहीं बनाऊँगी, सफाई नहीं करूँगी, मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे बैठ कर खाना है बस, मेरे लिए ये गिफ्ट लाओ, वो गिफ्ट लाओ, ज्वेलरी लाओ, साड़ियाँ लाओ, ऐसी हो जाती हैं। ऐसे ही आ, मेल बॉडी में तो ज़्यादातर ये दिखाई देता है, कंट्रोलिंग पावर उनकी बहुत रहती है, ये करो वो करो, क्यों नहीं किया अभी तक, क्यों बैठी हो, खाली क्यों बैठी हो, करती क्या रहती हो। इस तरह का अगर आपका spouse है तो आपके ANCESTORS ये कह रहे हैं कि इन बेकार की जिम्मेदारियों से अपनी कमर झुकाने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ से बाहर निकलने की ज़रूरत है। नाइन ऑफ वांड्स ये कहता है कि नाइन नंबर यही कहता है कि समथिंग मेजर, कुछ नया करने की ज़रूरत है। देखिए चमत्कार होते हैं लेकिन चमत्कार किए जाते हैं। चमत्कार तभी होते हैं जब आप कुछ करने के लिए तैयार हैं।
ANCESTORS कह रहे हैं अगर आप वाकई ऐसी गंदी मैरिड लाइफ में फंसे हुए हैं, वाकई जो गंदी हो, कई कई तो ठीक है ना, गुस्सा भी करते हैं, प्यार भी करते हैं, जिम्मेदारी भी निभाते हैं, तो चलता है ऑल इन ऑल, है ना, होता है सबके अंदर ना। हम ये नहीं कह सकते किसी एक इंसान को कि ये तो बहुत गुस्सा करते हैं, चलो इनको छोड़ ही दो, ऐसा नहीं होता है। लेकिन बहुत डीपली समझिए समझिए इस बात को, अगर वाकई आपकी लाइफ हेल जैसी फील होती है किसी दूसरे पर्सन से या अपने spouse से, तो ऐसी ज़िंदगी से बाहर निकलने की ज़रूरत है। ANCESTORS कह रहे हैं कि मैं आपको हीलिंग देता, देता हूँ, उसी तरीके से मैं तुम्हें आगे बढ़ाने के लिए बोल रहा हूँ और तुम आगे बढ़ते रहो, यही मेरी कामना है। ओ, थ्री कार्ड्स आए हैं इसमें, magic guardian, mirror guardian and drum. यहाँ पर यह हो रहा है कि मैजिक, मैं अभी चमत्कार की बात कर रही थी, नेक्स्ट कार्ड आ जाते हैं वैसे ही जैसा बोल रही होती हूँ। चमत्कार किए नहीं होते, नहीं किए जाते हैं ना, तो यहाँ पर कह रहे हैं कि होते भी हैं, तो होना और करना दोनों चीज़ है। अभी एक क्वेश्चन मेरे पास भी आया था कि जब सब कुछ डिवाइनली गाइडेड है, डिवाइनली रीयूनियन होना है, तो क्या हमें इनर वर्क मेडिटेशन करने की ज़रूरत है? तो मैंने रिप्लाई भी दिया था कि यस, कर्म किए बिना कुछ नहीं होगा। वैसे ही चमत्कार होते हैं, जैसे डिवाइनली रीयूनियन होना चमत्कार से कम नहीं है, इस जीवन में ही रीयूनाइट होना अपने ट्विन फ्लेम से। तो अगर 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 डिवाइनली रीयूनियन होता है तो फिर हम हाथ पे हाथ रख के बैठ जाते हैं। नहीं, ये नहीं, कर्म तो करना है। भगवान और आपके ANCESTORS ये कहते हैं बॉडी किस लिए है, नहीं तो फिर तुम भी मर जाओ और ऊपर हवा में आ जाओ, सोल बन जाओ, शरीर बिना शरीर के काम करो। सोल कुछ और नहीं कर सकती। कहते हैं ना वहाँ अप्सराएं होती हैं, सुंदर फल होते हैं, गार्डन होते हैं। जब आप उसे सूंघ नहीं सकते, छू नहीं सकते, भोग नहीं सकते अप्सराओं को, तो करेंगे क्या आप वहाँ जाकर? तो जो भी कुछ है, स्वर्ग भी यहीं, स्वर्ग भी यहीं और नर्क भी यहीं। हम ही अस्तु, हम ही अस्तु, हमें अस्तु। यानी कि पृथ्वी ये कहती है स्वर्ग भी यही है अगर आपने अपने हिसाब से बनाया तो, नर्क भी यही है अगर आप अपने हिसाब से बनाए तो। तो चमत्कार होते भी हैं, लेकिन कर्म करना ज़रूरी है। विदाउट कर्मा आप कुछ नहीं है, बिना कर्म किए। अब जैसे मैं बोल रही हूँ, ये भी कर्मा है। मैं वीडियो अपलोड ही ना करूँ तो फिर आप मेरे पास कमेंट कहाँ से करेंगे, है कि नहीं? तो बिना कर्म, और मैं चाहूँ कि हाँ आप कमेंट्स भी आते रहें, मेरे पास काम भी आता रहे, तो मैं वीडियो ही नहीं डालूंगी, मैं कर्म ही नहीं करूँगी, तो मेरे पास काम कैसे आएगा? इसी तरीके से अगर आप कर्म नहीं करेंगे, इनर वर्क नहीं करेंगे, अपने लिए एक सही डिसीजन नहीं लेंगे, एक गंदी ख़राब लाइफ से बाहर निकलने की एक्शन नहीं लेंगे ना, तब तक भगवान भी आपकी हेल्प नहीं करेगा, तब तक चमत्कार भी नहीं होगा। मिरर गार्डियन कहते हैं टेक टाइम टू रिफ्लेक्ट, थोड़ी देर रिलैक्स हो जाएं। यहाँ आप बहुत ज़्यादा काम किया आपने कि अपने आप को भूल गए हैं। यहाँ ये दिख रहा है कि इलनेस से, यहाँ ये बता रहे हैं कि टेक टाइम टू रिफ्लेक्ट, अपने आप को तो देखिए, आप कहाँ हैं, क्या पहन रखा है, कभी को सलवार कुछ, पजामा कुछ, शर्ट कुछ, सिर पे कुछ, दुपट्टा कुछ, होश ही नहीं है, काम ही इतने हैं।
कब का पहना हुआ है, कुछ ख़राब तो नहीं है, टीयर ऑफ हो रखा है, वो भी पहन लिया है, होश ही नहीं है, क्योंकि आपको लग रहा है नहीं यार बाहर भी काम करना है, ये भी करना है, वो भी करना है, इसकी जिम्मेदारी, बच्चों की जिम्मेदारी, मकान भी बनाना है, दिमाग में इतना सारा टेंशन लेके सब हो जाएगा। जस्ट रिलैक्स, जस्ट रिलैक्स। आपके ANCESTORS कह रहे हैं ड्रीम एंड जर्नी, जो भी ड्रीम में देखते हैं उसे लिखें, समझें। हम्म, स्मॉल कार्ड्स थे, ये मैं देख लेती हूँ आपके लिए। असेंशन, यस, आपका असेंशन पीरियड चल रहा है, आप हमेशा आगे बढ़ते रहें, यही कामना हो रही है। ANCESTORS आपके कह रहे हैं your soul, soul is evolving to higher states of consciousness, you are ready for this. आप बिल्कुल रेडी हैं अच्छा पाने के लिए। अपना घर, अपना मकान, आप ग्रेटिट्यूड में रहेंगे तो, और गलत ज़िंदगी से बाहर निकलना, अपने आप को ध्यान देना, अपनी सेहत का ध्यान ज़रूर दीजिए, क्योंकि बॉडी से ही सेहत है, ठीक है, और सेहत है, बॉडी है, तभी आप कर्म कर सकते हैं। सेहत नहीं है, बॉडी ख़त्म होती जा रही है और आप कहें मुझे इनर वर्क करना है, मेडिटेशन करना है, वो नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर ANCESTORS ये कह रहे हैं नो लिमिटेशंस, किसी भी तरह की कोई लिमिटेशन नहीं है, हम तो जितना मर्जी देने के लिए तैयार हैं, तुम कर्म तो करो। आगे अगर आपकी लाइफ में आगे लिखा है कि एक बहुत अच्छी लाइफ आपके पास होने वाली है, एक और भी अच्छा पार्टनर आपके पास आने वाला है, तो जब तक आप इस पुरानी गलत ज़िंदगी से नहीं निकलेंगे तब तक कैसे होगा, ठीक है। पॉजिटिव वर्कआउट, वर्क आउटकम्स, जो भी, ओह वाह, आपकी लाइफ में बिल्कुल पॉजिटिव आउटकम्स आ रहा है, सब कुछ नया, कुछ जो भी आपने, अ, एफर्ट्स किए हैं, मेहनत करी है, उसका ज़रूर आपको चांस मिल रहा है कुछ नया पाने का। जितने भी चैलेंजेस हैं, नेक्स्ट कार्ड चैलेंज क्या है, take time out from problems और कॉन्फ्लिक्ट्स और approach softly to avoid making matters worse. बहुत सारे लोग आपके पास Karmic और इस टाइप के हैं, ऑफिस में भी चिड़चिड़ाहट हो रही है, ऑफिस में भी लोग कुछ कुछ कह रहे हैं, या आपका अपना बिजनेस है उसमें भी कोई ना कोई काम छोड़कर लोग जा रहे हैं, आप उन्हें रोक रहे हैं, वो आपको उल्टा सीधा बोल के जा रहे हैं। तो यहाँ पर ये आ रहा है कि चैलेंजेस बहुत सारे हैं आपके पास। समटाइम बच्चे भी ये कह रहे हैं कि आपने हमारे लिए क्या किया और आपने सारी ज़िंदगी दे दी है, लेकिन कई बार बच्चे ऐसा कह देते हैं। ये इस तरह के सारे चैलेंजेस, ये कन्फ्लिक्ट्स आप चुप रह के सीधे सीधे ढंग से करते जाएंगे ना, तो सबको समझ आ जाएगी कि इन्होंने काम किया है तो कितना किया है। तो आपके ANCESTORS कह रहे हैं कि शांत रहें, अपनी बॉडी का ध्यान रखें, चैलेंजेस को एक्सेप्ट करें और चुपचाप अपने सही काम करते रहें। ऑल इन ऑल ये गाइडेंस है। वाह, beautiful, thank you so much आपने देखा। और पर्सनल रीडिंग के लिए आप मोस्ट इनवाइटेड हैं। नंबर मिलाना है ओनली सिंपल सा 8307788247। Thank you.
हेलो जी, नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब? बहुत अच्छे होंगे। ये ब्लैक स्टोन को हमने हटा दिया है और यहाँ पर रख दिया है ये white crystal stone. Angels please help me. Angels आपकी हेल्प करेंगे, आपके ANCESTORS आपको बताएंगे कि क्या है आपके ANCESTORS कहने वाले आपसे। व्हील ऑफ फॉर्चून है। ओह, मुझे ऐसा लगता है कि आपने ढेर सारी दुआएं मांगी हैं ANCESTORS से, अफर्मेशंस। महावतार बाबा जी, देखिए अंग्रेज़ बनाते हैं ये कार्ड्स और अंग्रेज़ों को पता है कि हमारे देश में कौन से बाबा जी मोस्ट फेमस और मोस्ट वैल्यूएबल थे, उन्हें सब पता है, हमें बाद में पता चलता है। <laughs> तो ये देखिए महावतार बाबा जी के बाद उनके जो ANCESTORS, सॉरी उनके जो फॉलोअर्स थे वो भी बहुत बड़े-बड़े पहुँचे हुए बाबा जी थे, जो कि आज भी हम लोग उनकी कहीं ना कहीं टीचिंग्स को पढ़ते रहते हैं। यहाँ पर आपके ANCESTORS ये कह रहे हैं कि आपके ज़िंदगी में वो सब कुछ है, आपके पास जो टैलेंट है लिखने का, बोलने का, गाने का, उसको बजाने का। मेरे कहने का मतलब है कि जो भी लिखने का, गाने का, बजाने का, जो भी तरह का शौक़ है ना आपको, वो आप उसको एक्शन में ले आइए। क्योंकि एस ऑफ कप्स है कि वो कह रहे हैं कि आपके हर तरह के प्यार को, या प्यार इन द सेंस जो आपका पैशन है, जिसमें आपका प्यार है, प्यार इन द सेंस एक कोई लड़का लड़की का ही नहीं होता, ठीक है ना। प्यार का मतलब यही मत समझा कीजिए, प्यार का मतलब कि आपका, आपका जो पैशन है। मुझे तो यार गाने बजाने में ही चौबीस घंटे, मेरे को तो खाना भी नहीं चाहिए, पानी भी नहीं चाहिए, नींद भी नहीं चाहिए, मुझे गाने बजाने में इतना शौक़ है। तो अगर आपका मन ऐसा है तो भगवान ANCESTORS आपके ये कह रहे हैं मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हारा प्यार ज़रूर कामयाब होगा। और अगर उस तरीके से भी प्यार ढूंढना चाहें तो भी प्यार आपके लिए ज़रूर हाजिर है। द एम्परर कार्ड यही शो कर रहे हैं, आपके ANCESTORS कह रहे हैं कि मैं हूँ ना, तुम एक अच्छी पोजीशन पर हो, बहुत स्ट्रगल तुमने किया है और ये स्ट्रगल से ही अच्छी पोजीशन पर पहुंच पाए हो, मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। आपके ANCESTORS इस तरह से आपको बोल रहे हैं। कमांडर अश्तर, कमांडर अश्तर ये बता रहे हैं कि call to action. Commander Ashtar हमेशा एक्शन के लिए कहते हैं। एक्शन यानी कर्म, कर्म करना ज़रूरी है। हर बार ह्यूमन बीइंग है, आप देख सुन सकते हैं, चल सकते हैं, बोल सकते हैं, तो ये कर्म ही तो हो रहे हैं। तो क्यों ना कोई अच्छा कर्म करा जाए जो अपने लिए भी सही हो, आपके फैमिली के लिए भी सही हो और आपके दोस्तों के लिए भी सही हो। और जो ये जो हमारे ग्लोबल ANCESTORS होते हैं वो भी तो सबकी दुनिया को देकर गए हैं, ये करंट, बिजली, लाइट, बल्ब्स और भी कई तरह की चीज़ें जो कि आज हम सब कुछ देख रहे हैं। ये मोबाइल है, बोलने का है, ये सब कुछ कम्युनिकेशन कितनी ईजीली हो गया। मैं बोल रही हूँ और अब सारी दुनिया में कहीं भी ये वीडियो जा रही है। इसका मतलब क्या है, किसी एक ने तो इन्वेंट किया है ना। तो यहाँ पर एंजल्स यही कह रहे हैं कि ऐसा कुछ काम करें, कुछ ऐसा इन्वेंशन करें, यू कैन डू दिस। हो सकता है कि आप साइंस स्टूडेंट हों और आपका मन बहुत रहता हो साइंस से रिलेटेड कुछ नया काम करने में।
और साइंस के साथ साथ आप ये समझने लगे कि ये ये गॉड क्या होते हैं और धीरे धीरे आप ये समझने लगे कि वाकई गॉड पार्टिकल्स होते हैं। तो साइंटिस्ट होते हैं वो ये कहते हैं हमने गॉड पार्टिकल पार्टिकल्स देखा है अंतरिक्ष में, असल में हमारे ही अंदर गॉड है। ये महाअवतार बाबा जी वो बताते हैं कि शांत रहें, अकेले रहें, पद्मासन में बैठ जाएँ और आपको क्या नहीं मिलेगा, दुनिया की असीम संपत्ति मिलेगी। लोग आ आके आपको पैसा, धन, सोना सब चढ़ाएँगे, क्योंकि आपके अंदर इतनी पावर आ जाएगी कि सामने वाला कौन है, क्या है, क्या कर सकता है। उसके लिए आपको ASTROLOGY और TAROT देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपके अंदर इतनी ही शक्ति आ जाएगी। Ascending the mountain and the valiant courage, यहाँ पर ये आ रहा है कि आप आगे बढ़ते रहें, आपके लाइफ में कितने भी तकलीफ़ें हों आप आगे बढ़ते रहें। Think of someone very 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 special to you, now feel yourself bursting with love for them. आपको अपना प्यार भी मिल रहा है। हम्म, you are right, not know now but you will. आप बिल्कुल सही चल रहे हैं, आपके ANCESTORS कह रहे हैं आप बिल्कुल सही चल रहे हैं। आप चाहे नहीं जानते हैं कि वो सही है कि नहीं, या सामने वाला पर्सन सही है कि नहीं, क्या मुझे उससे शादी कर लेनी चाहिए या मेरा उनके साथ रिश्ता बना रहना चाहिए, ये आपको नहीं पता, लेकिन फिर भी आप सही चल रहे हैं। आपके ANCESTORS आपको ये कह रहे हैं। Sorry for the disturbance. What if you are actually an ancient gladiator of love and joy who agreed to visit Earth during these primitive years to spark some new thinking, share a few smiles and help others discover they too are awesome? यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि आपको अपनी स्माइल्स, अपने अप, अपने कर्म दूसरों के लिए करने चाहिए, एक अच्छी डीड्स को आपने फॉलो करना चाहिए। You are being watched by loving eyes. Yes, आपके ANCESTORS बहुत ही प्यारे हैं और आपको देख रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि, कि हम तुम्हें देख रहे हैं, तो जो तुम दान दक्षिणा कर रहे हो, जो दूसरे दुखी हैं उनको फटाक से अपना पैसा, धन, कपड़े दे देते हो, वो मैं तुम्हें देख रहा हूँ। और आपके ANCESTORS यही कह रहे हैं कि आपका जो Past Life थी वो भी काफ़ी कष्टों से भरी हुई थी, ये भी काफ़ी कष्टों से भरी है, लेकिन इतने भी कष्ट नहीं हैं कि तुम उससे आगे बाहर ना निकल पाओ। आपके ANCESTORS इस तरह से कह रहे हैं क्योंकि आपने बहुत सारी लाइफ जी हैं इस धरती पर, कई बार आप आ चुके हैं। Wow, serpent of fire, serpent of fire, snakes and snakes. हो सकता है ड्रीम में आप स्नेक्स ज़्यादा देखते हो। स्नेक्स शिव जी का भी प्रतीक है, स्नेक्स आपके अंदर की नेगेटिविटी को हटाने का भी प्रतीक है। जैसे स्नेक अपना केंचुली उतारता है ना, अपना स्किन को हटा देता है टाइम टू टाइम, तो वो अपने अंदर की पुरानी चीज़ों को हटाता है, अपनी नेगेटिविटी को। ऐसे ही ये स्नेक आपको ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपको आपके मन में जो भी तरह की कड़वाहट है किसी के लिए, किसी लवर के लिए, क्योंकि शुरू से ही लव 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 दिख रहा है मुझे, तो हो सकता है आप किसी एक पर्सन के लिए बिल्कुल यू आर डाइंग टू, बस मुझे ये चाहिए तो चाहिए, मुझे यही इंसान चाहिए और कोई नहीं चाहिए, ऐसा अगर लग रहा है तो एंजल्स आपको ये कह रहे हैं कि होगा होगा, सब कुछ अच्छा होगा, बस थोड़ा ध्यान रखें, अपने अंदर की नेगेटिविटी को निकालें। Priestess of the serpent sisterhood ये दिखा रहे हैं कि अब समानता में आए, किसी से जले नहीं, किसी को नीचा ना दिखाएं, और क्योंकि हम सभी एक दूसरे के भाई बहन ही बनते हैं एक तरह से, है ना। संसार में हम एक दूसरे के भाई बहन ही बनते हैं, लेकिन हम इसे समझते नहीं हैं, कुछ और ही नाम देते हैं। तो ये बहुत ही डीप बातें हम बाद में करेंगे। तो यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि आपको एक दूसरे की हेल्प इसी नाते करनी चाहिए कि शायद ये कभी ना कभी मेरा भाई या बहन पिछले जन्म में रहा होगा, तो इस तरीके से मदद कर सकते हैं। चाहे आप किसी और कंट्री का, मान लीजिए आप भारत में अफ्रीकन कोई इंसान सड़क पर गिर गया तो आप उसे उठाएंगे ना, तो क्योंकि उठाएंगे क्योंकि आपका मन कहेगा, आपकी सोल कहेगी कि अरे मेरा इसके साथ कुछ नाता है, मुझे इसकी हेल्प करनी चाहिए। तो ज़रूर हम एक दूसरे की हेल्प इस तरह से भी करते हैं, जैसे ये अभी वीडियो भी आप देख रहे हैं, तो कहीं ना कहीं से मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं, तो ज़रूर हमारा कोई ना कोई सिस्टरहुड कनेक्शन बना रहता है। एटर्नल सोल यही बता रहे हैं कि लैम्प ऑफ कि यहाँ पर फिर राधा कृष्णा, आप ज़रूर किसी से ज़बरदस्त तरीके से प्यार करते हैं और आपके ANCESTORS कह रहे हैं कि आपका ये ट्विन फ्लेम वाला लव हो सकता है। आप अपने अंदर की नेगेटिविटी को बाहर निकालें, अपने अंदर की नॉलेज को यूज़ करें, क्योंकि नॉलेज महान है, ठीक है, नॉलेज इज़ द पावर, लेकिन नॉलेज, ठीक है, मान लीजिए ये नॉलेज है, ये बुक है, ठीक है, इसमें नॉलेज भरी पड़ी है, अब मैं इसे पढ़ूँ ही ना और पढ़ने के बाद इसको एक्शन में ना लाऊं, उसको आत्मसात ना करूं, फिर कहाँ की नॉलेज आएगी, पावर कहाँ से आएगी इसमें? पावर इसमें तभी आएगी जब मैं इसको पढ़ने के बाद एक्शन लूँगी और वैसे ही काम करूँगी, तभी तो वो पावरफुल बन पाएगी वो बुक, तभी तो मैं ये कह पाऊँगी मैंने ये बुक पढ़ी और मैं अपना जीवन, मैंने अपनी लाइफ जो है इस बुक को पढ़ने से चेंज हुई। चेंज कैसे हुई? कर्म किया। तो यहाँ पर एंजल्स यही बता रहे हैं कि कर्म तो करना पड़ेगा आपको, प्यार आपका ज़रूर आपको मिलेगा। Blessing on a home coming, oh my God, ये ब्लेसिंग वाला कार्ड है, ये रिवर्स उल्टा नहीं माना जाता है, वो टैरो कार्ड्स माने जाते हैं, ठीक है। हाँ, कई लोग कहते हैं कि मैम ये तो उल्टा आया था, नो मैटर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Number forty, oh wow, number forty four and number twenty two, देखिए रिपीटिंग नंबर्स, ये सब कुछ ट्विन फ्लेम जैसा चल रहा है सब कुछ। हो सकता है आप ट्विन फ्लेम जर्नी में भी हों और ये नंबर्स भी आप बहुत देखते हो। फोर फोर नंबर यही शो करता है कि फाउंडेशन का, और कैसी पक्की फाउंडेशन। अब blessing on a home coming, आप जिस लवर का या अपने हस्बैंड का या वाइफ का और हो सकता है वही आपके ट्विन फ्लेम हो या अपने ही ट्विन फ्लेम का घर वापस आने का इंतज़ार कर रहे हों तो वो ज़रूर आएंगे। आपके एंसेस्टर्स कह रहे हैं ब्लेसिंग ऑन ए जर्नी। <laughs> फिर ये जर्नी इससे रिलेटेड ट्विन फ्लेम जर्नी ध्यान आती है, तो ट्विन फ्लेम जर्नी में आपके लिए ज़बरदस्त ब्लेसिंग्स हैं। टू ऑफ पेंटिकल्स, और आपको क्या नहीं करना चाहिए यहाँ पर आ रहा है कि आपको इस तरह से परेशान नहीं होना चाहिए, वर्कआउट करना चाहिए अपने काम पर। और अब ये दुखी यारी होके बैठने की ज़रूरत नहीं है। वो कोप भवन में मुझे दुख है जी, मैं कोप भवन में चले गई, कोई मुझसे बात ना करो, लाइट मत ऑन करो, मुझे बहुत सारे दुख हैं, ये करने की ज़रूरत नहीं है। एंजल्स ये कह रहे हैं कि वो ये सब मत करो भाई, ये सब मत करो, ये दुख दुखी रहने के लिए इंसान का जीवन नहीं है। अपने नेगेटिविटी को बाहर निकालो, सबको दुख को बाहर निकाल के फेंक दो, लिख लो, कुछ कर लो, किसी को बता दो और कुछ नया नया क्रिएट करते रहो। आ, आपके एंसेस्टर्स कह रहे हैं कि आपकी हर तरह की दुआएं कबूल हो रही हैं। स्टार एंसेस्टर्स भी हैं, एल्डर्स भी हैं। लो जी, आपका तो सुपर डुपर वाइट जिन्होंने चुना, सुपर डुपर रीडिंग हो गई। एंसेस्टर्स तो आ गए एल्डर्स में। मूव बियॉन्ड एंसेस्ट्रल पैटर्न, जो भी एंसेस्ट्रल पैटर्न थे ना उनको तोड़कर आप कुछ नया कर रहे हैं, तो इसलिए लग रहा है कि ट्विन फ्लेम जर्नी में भी हैं, वो लोग भी कुछ नया ही कर रहे हैं। स्टार एंसेस्टर्स भी आ गए आपके, जो भी जो कि बहुत अच्छी आत्माएं जो स्टार बन जाती हैं कहते हैं, तो वही स्टार्स एंसेस्टर्स आपको फॉलो कर रहे हैं, आपके वॉइस को फॉलो कर रहे हैं। यानी कि जो भी आप अफर्मेशंस देते हैं ना मेडिटेशन के दौरान, सुबह मेरे, मेरे ख्याल से आप जल्दी उठ जाते हैं, साइंस को भी मानते हैं, धर्म धर्मात्मा परमात्मा इन सब में भी ध्यान रखते हैं, तो जल्दी भी उठ जाते हैं और कुछ मांग भी रहे हैं, ट्विन फ्लेम भी मांग रहे हैं वो भी आएंगे, शादी भी मांग रहे हैं वो भी आएंगे, ये प्यार राधा कृष्ण वाला वो भी होगा। Direction guardian, choose your path, अपना सही डायरेक्शन चुन लीजिए, लेफ्ट राइट और आम, आगे मतलब जो भी है, जो भी डायरेक्शन है आप उसको सही तरीके से चुन लीजिए। हाँ, अप डाउन लेफ्ट राइट जो भी है। आपने अपने एंसेस्टर्स को खुश करने के लिए इस पितृपक्ष में बहुत कुछ किया होगा और आपके एंसेस्टर्स वाकई आपसे बहुत खुश हैं। आप जो मांग रहे हैं वो हंड्रेड परसेंट होगा, जगलिंग करने की ज़रूरत नहीं है। ये मत सोचे होगा कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा, पता नहीं होगा कि नहीं होगा। तो एंसेस्टर्स कह रहे हैं अपने काम करते रहो, अपनी कर्म करते रहो, कर्म करना ज़रूरी है, बिना कर्म के मैं तुम्हें कुछ नहीं दूंगा। तो एंसेस्टर्स भी देंगे, स्टार एंसेस्टर्स भी देंगे, भगवान भी आपके आशीर्वाद दे रहे हैं, लेकिन कर्म आपको करना पड़ेगा। नेगेटिविटी को निकालिए, प्यार से रहें, शांत रहें, ब्लेसिंग्स दें, ब्लेसिंग्स पाएं। राधा कृष्ण भी आपको ब्लेसिंग्स दे रहे हैं, नंबर फोर्टी फोर भी आपको आपके प्यार को वापस आने की ब्लेसिंग दे रहा है। Beautiful beautiful reading, thank you so much and wish you all the best. और अगर आपको पर्सनल रीडिंग करवानी है, टैरो रीडिंग, तो ये पेड रीडिंग होगी, फ्री रीडिंग नहीं है। तो इस तरीके से आप इनवाइटेड है। एक चीज़ है, ब्लू फ्लेम आ रहा है, जो स्मॉल कार्ड्स मैंने लिए ही नहीं। Blue blue flame and observation, blue flame या वॉयलेट फ्लेम, आप इसको ये कह सकते हैं कि रीयूनियन का साइन दिख रहा है मुझे। ओहो ओहो, लव लाइफ एंड लव, ब्यूटीफुल, आपको तो छप्पर फाड़ के ब्लेसिंग मिल रही है आज, कमाल हो गया। Connect to the blue flame which is the light of pure love within you. आपके अंदर ही वो रोशनी है, रीयूनियन अपने आप से आपका होने वाला है। उसके बाद आप ऑब्जर्व करेंगे कि मेरी तो कॉन्शियसनेस और भी ज़्यादा एक्सपेंड हो रही है। लव लाइफ क्या कह रही है, affair of the heart could cause future problem but take heart. आपका दिल में हो सकता है दुख दुख सी बनी रहती हो, हार्ट पेन होता हो, लेफ्ट हैंड पेन होता हो, अम, दिल में अगर दर्द है तो पहली तो बात तो यही कहूँगी फिजिकली डॉक्टर के पास जाएं, विजिट करें और सही जानकारी लेकर आएँ। और अगर सब कुछ ठीक है तो फिर ट्विन फ्लेम जर्नी का समझ सकते हैं। नेक्स्ट कार्ड है लव का। Love is in the air, a great time for commitment and taking relationship to the next level. Oh my God, ये देखिए आपके लिए तो आपके ट्विन फ्लेम बिल्कुल घर वापस आने वाले हैं, कमिटमेंट देने वाले हैं, इस रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल तक लेके जाने वाले हैं। You are the eternal soul, you are the pure soul. So मज़ा आ गया रीडिंग में, बहुत ही अच्छा लगा और इतनी सारी ब्लेसिंग्स एक ही रीडिंग में। I you are so lucky. Thanks कहें यूनिवर्स का, thank you angels, thank you cards, thank you angels, thank you my ancestors. और आप सभी का भी बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरी अच्छी तरीके से देखने के लिए। <laughs> थैंक यू सो मच, धन्यवाद।